Hello friends, मैं सुशील आप सभी को SKstudy times से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर दोस्तों, alphabet analogy reasoning के बारे में देखेंगे, जो दोस्तों कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों इसमें जो भी प्रश्न है सभी पिछले परीक्षा में पूछे गए प्रश्न बता रहा हूं, जो कि एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों इसमें सारे के सारे प्रश्न पूछे गए हैं, जिस तरह से आप क्वेश्चंस देख सकते हैं स्क्रीन पे, इस तरह के क्वेश्चंस आपको बताया जाएगा, वो भी बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो चलेंगे दोस्तों हम लोग क्वेश्चंस की ओर। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे क्वेश्चंस दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं। दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलेंगे दोस्तों हम लोग क्वेश्चंस की ओर। तो बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। तो क्या कहते हैं दोस्तों, बी डी ए सी। जी हाँ दोस्तों, बी डी ए सी संबंधित है किससे, एफ एच ई जी। तो एन पी एम ओ किससे संबंधित होगा? ऑप्शंस के अनुसार फटाफट आपको आंसर्स बताना है। दोस्तों और भी वीडियो इसका बना दिया गया है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ से क्या हुआ है। और इसमें आपको हम बताए थे दोस्तों कि अल्फ़ाबेट का जितना भी है दोस्तों उसका नंबर याद कर लेना है। ठीक है, तो इजोटी बताए थे उसको याद रखिएगा। तो चलेंगे हम लोग इसको किस तरह से बनाए, हम देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से क्या कहता है कि बी, जी हाँ दोस्तों बी जो है बी एफ बन रहा है ना। तो अगर दोस्तों बी में चार जोड़ दिया तो बी का कितना होता है दो, और चार जोड़ दिया तो यहाँ हमें एफ प्राप्त हो रहा है। देखिए बढ़िया से देखिए दोस्तों, यहाँ से एक मिनट चेंजिंग कर देता हूँ। <clears throat> यहाँ से देखिए बी जो है दोस्तों क्या हो रहा है, यहाँ से एफ बन रहा है। अब ये जो डी है दोस्तों एच बन रहा है, अर्थात डी जो है दोस्तों डी एच बन रहा है, डी फोर होता है, और इसमें एच जब चार जुड़ जाएगा तो क्या दोस्तों बनता है, एच बन रहा है, बन रहा है। अब यहाँ से देखते हो दोस्तों ए, ए में अगर ए में अगर चार जोड़ दिए तो हमें पाँच मिल रहा है। पाँच क्या होता है दोस्तों, ई होता है, होता है ना। अब देखेंगे सी, जी हाँ दोस्तों सी में अगर चार जोड़ दिए, सी देखिए यहाँ से सी, सी में अगर चार जोड़ दिए तो सी होता है तीन और चार होता है सात, अर्थात दोस्तों क्या हो जाएगा जी सेवन। सभी को बताए हुए हैं जी सेवन। तो इस तरह से हमें ये प्राप्त हो रही है। सेम प्रोसेस दोस्तों यही करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं एन में अगर चार जोड़ दिए दोस्तों तो एन क्या होता है, एन होता है चौदह, और चौदह चार जोड़ दिए तो दोस्तों अठारह, अठारह किसका होता है तो आर का होता है अठारह, याद रखिएगा आप ये। ठीक है, पी में अगर चार जोड़ दिए मेरे मित्र मेरे दोस्त, पी में अगर चार जोड़ दिए तो पी होता है सोलह, और सोलह में चार जोड़ दिए तो बीस, अर्थात कितना बीस होता है, टी होता है। ये होता है अठारह, ये होता है बीस, याद रखना है आपको। और एम में अगर चार जोड़ दिए दोस्तों तो एम होता है कितना, तेरह, और तेरह में अगर चार जोड़ दिए दोस्तों सत्रह, सत्रह किसका होता है तो क्यू का होता है, ये भी याद रखना है आपको। ओ में ओ होता है पंद्रह, इजोटी, ठीक है, तो ओ पंद्रह, तो ओ में अगर चार जोड़ दिए दोस्तों पंद्रह में चार जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। ठीक है, जो किसका होगा दोस्तों, एस का होगा। तो अर्थात हमारा आंसर जो होगा दोस्तों वह क्या होना चाहिए, तो यहाँ से देख सकते हैं <clears throat> अपने स्क्रीन पे देखिए दोस्तों फटाफट।
देख सकते हैं आप यहाँ से कि आर टी क्यू और एस <clears throat> यही है ना। तो आंसर देखेंगे दोस्तों R T, R T Q S, अर्थात ऑप्शन डी के साथ हमारा आंसर चला जाएगा दोस्तों, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। चलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों देख सकते हैं कि एफ जी एच आई संबंधित है ओ पी क्यू आर से, तो बी सी डी ई संबंधित किस प्रकार से होगा। तो फटाफट यहाँ देखना है दोस्तों कि F G H I O P Q R जो किस तरह से संबंधित है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों अभी हमने क्या किया था, चार चार जोड़ा गया था, लेकिन इसमें देखिए दोस्तों आप क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ से देखिए एफ सिक्स होता है, जी सेवन एच एट और I nine होता है, अर्थात यहाँ से कंटिन्यूअस है। और यहाँ देखिए ओ पी क्यू आर यानी कि ओ पंद्रह पी सोलह क्यू सत्रह आर अठारह है, यानी कि कंटिन्यू है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों अपने स्क्रीन पे फटाफट एफ जी एच आई, ठीक है, और यहाँ से ओ पी क्यू और ये हो गया आर हो गया। तो आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ से होता है इसका सिक्स सेवन एट और ये होता है नाइन और ये होता है पंद्रह, पी का होता है दोस्तों सोलह, क्यू का सत्रह, आर का अठारह। तो यहाँ से नौ में दोस्तों अगर छः जोड़ दिए, ठीक है दोस्तों, नौ में नौ में अगर छः जुट गया तो यहाँ से पंद्रह प्राप्त होता है। चूंकि यहाँ से ये रेगुलर है, कंटिन्यूअस है, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह छः सात आठ नौ। तो उसी प्रकार बी सी डी ई में क्या जुट जाए ना, तो दो हो गया इसका, इसका तीन चार और पाँच। तो अगर दोस्तों पाँच में छः जुट जाएगा तो कितना होगा, तो ग्यारह होता है, होता है ना। तो ग्यारह किसका होगा दोस्तों, किंग्स इलेवन बताए हुए हैं। तो यहाँ से दोस्तों के एल एम एन हम लिख सकते हैं। तो यानी कि हमारा ऑप्शंस किसके साथ जाएगा, देखेंगे हम ऑप्शंस में दोस्तों फटाफट बताएं। तो के एल एम एन यानी कि ऑप्शंस बी के साथ हमारा आंसर चला जाएगा, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको समझ आ रही होगी। अगर समझ आ रही होगी दोस्तों और पसंद आ रही है तो लाइक भी जरूर कर लीजिएगा। चलेंगे दोस्तों हम लोग तो देखेंगे क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चंस देखेंगे, बहुत ही सुंदर questions. A D H M Z W S N Z C G L, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। देख सकते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह से बनाया गया दोस्तों। A D H M, A D H M को क्या लाया है दोस्तों, जेड डब्ल्यू एस एन। जी हाँ दोस्तों, जेड डब्ल्यू एस एन। तो आप देख रहे हैं दोस्तों अपने स्क्रीन पे, ये एक होता है, ये चार, ये आठ और ये तेरह। ये जेड का मान कितना होता है छब्बीस और ये इसका मान कितना होता है टी, S T U V W, यानी कि इसका होता है दोस्तों तेईस, एस का उन्नीस और चौदह का एन होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कितना जुटा कि छब्बीस प्राप्त हो गया। जी हाँ दोस्तों, कितना जुटा कि छब्बीस प्राप्त, अर्थात दोस्तों प्लस तेरह जुट रहा है, तो हमें यहाँ से छब्बीस तेईस उन्नीस चौदह प्राप्त हो रहा है। तो सेम प्रोसेस दोस्तों अगर हम करते हैं इसमें भी, जैसे जेड सी जी एल है ना, तो अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा इसका मान छब्बीस तीन सात और यहाँ से ये बारह। तो अर्थात यहाँ क्या करें दोस्तों, अगर इसमें हम तेरह जोड़ दिए, अगर इसमें हम तेरह जोड़ दिए तो तेरह तेरह बारह बारह चौबीस और एक पच्चीस जुड़ जाएगा, देख सकते हैं। तो y होता है पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ से देखिए दोस्तों, यहाँ से क्या किया गया था दोस्तों, देखिए स्क्रीन पे इस पे तेरह जोड़ दिया था ना, यहाँ देखिए, और उसके बाद जस्ट क्या किया था यहाँ पे दो कम, छब्बीस में तीन कम किया था, तो उसी तरह पच्चीस में तीन कम कर देंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों हमको भी प्राप्त होगा, यानी कि बाईस। फिर बाईस में दोस्तों क्या किया था, देख सकते हैं यहाँ से बाईस में कितना कम किया, तेईस माइनस उन्नीस कर देंगे, तेईस माइनस उन्नीस, तेरह माइनस नौ गया चार, यानी कि चार कम किया। तो बाईस में दोस्तों अगर चार कम कर देते हैं तो कितना प्राप्त होता है, आर प्राप्त होगा, अठारह प्राप्त होगा, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ देखते हैं उन्नीस में कितना कम किया था तो दोस्तों पाँच कम कर दिया था, उन्नीस में पाँच कम कर दिया था, तो अट्ठारह में अगर पाँच कम करेंगे तो कितना प्राप्त होगा दोस्तों, अट्ठारह माइनस पाँच अर्थात तेरह प्राप्त होगा। तो तेरह किसका होता है दोस्तों, एम का होता है। तो इस तरह से हमें जो प्राप्त हुआ मित्रों, क्या प्राप्त हुआ देख सकते हैं स्क्रीन पे, Y V R M, Y V R M, Y V R M, यानी कि ए के साथ हमारा आंसर चला जाएगा दोस्तों, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ पा रहे होंगे दोस्तों। अगर अच्छी लगे तो लाइक भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की और बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है और समझने वाली क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो आप इसे जरूर देख ले। तो देख सकते हैं दोस्तों अपने स्क्रीन पर क्वेश्चन किस तरह से दिया गया है। <clears throat> देख सकते हैं दोस्तों क्या क्या है, ए सी ई जी, जी हाँ दोस्तों A C G E B D F H, यही है ना। तो ये जो है दोस्तों किस तरह से संबंधित है आप देख सकते हैं। जैसे इसका मान हो गया एक तीन पाँच और ये सात दो चार छः और एच का क्या होता है दोस्तों आठ। तो आप देख रहे हैं दोस्तों अपने स्क्रीन पे क्या किया गया है, सही से देख ले, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ से देखिए दोस्तों ए का संबंध बी से, सी का संबंध डी से, ई का संबंध एफ से और जी का संबंध एस से, यानी कि सभी में दोस्तों यहाँ से क्या कर दिया गया है, यहाँ से वन वन प्लस कर दिया गया, ठीक है। तो सेम प्रोसेस दोस्तों अगर चलेंगे सी में, ई में, जी और आई, सब में वन वन, तो सी में प्लस वन अगर कर देते हैं दोस्तों, सी में प्लस वन तो क्या होगा, डी, ई में प्लस वन करेंगे तो ई एफ हो जाएगा, जी में प्लस वन करते हैं दोस्तों तो क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा, और आई में प्लस वन करते हैं दोस्तों जे हो जाएगा, यानी कि E F H J, D F H J, D F H J कहाँ है दोस्तों, ए के साथ हमारा आंसर चला जाएगा दोस्तों, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ रही होगी, कहीं भी कठिनाई का सामना करना नहीं पड़ रहा होगा। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन, जैसे नंबर को इस तरह से उलट पुलट के लिख दिया है, तो इसी तरह इस संख्या का जो है उल्टा पुल्टा क्या होगा। तो साधारण सी बात है दोस्तों, हम इसका नंबरिंग कर लेंगे, ठीक है। जैसे देख सकते हैं N U M B E R, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों क्या किया गया है, लगातार प्रारंभ के दो दो अंक उलट दिया गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से एन यू को क्या कर दिया गया है, यू एन कर दिया गया है। फिर दो अंक देखेंगे एम बी, एम बी को क्या किया दोस्तों, बी एम कर दिया गया है। उसी तरह ई आर को क्या कर दिया गया, आर ई कर दिया। तो सेम प्रोसेस हम इसमें चल सकते हैं, G H O S T S, पहले दो अंक लेंगे जी एच तो इसको एच जी कर लिया, फिर ओ एस को लेंगे तो इसको एस ओ कर लिया, फिर इसको टी एस को लेंगे दोस्तों तो इसको पलट देंगे तो एस टी हो जाएगा। तो इस तरह से हमें जो है दोस्तों ये प्राप्त हो रही है H G S O S T. तो H G S O, H G S O S T कहाँ मिल रहा है दोस्तों, H G S O S T, यानी कि सी के साथ हमारा आंसर जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे। आज के लिए इतना ही है दोस्तों। अगर अच्छी लग रही हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर करके जाइएगा दोस्तों, अपने बीच दोस्तों के बीच में शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो मिलेंगे हम लोग इसी तरह के वीडियो के साथ, नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें। धन्यवाद।